तो आप सबों का स्वागत है Bihar board Matric परीक्षा के लिए हिंदी में मुहावरे पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट। दोस्तों आपको दो या तीन प्रश्न मुहावरा पूछ ही लिया जाता है, तो इनमें से आपको प्रश्न दो नंबर का जरूर मिलेगा, तो आपको दो नंबर पक्का फिक्स हो जाएगा। तो इस मुहावरे को एक बार जरूर पढ़ें, एक बार में आपको याद रह जाएगा। तो Bihar board Matric परीक्षा हिंदी में पूछे जाने वाला मुहावरा, पहला नंबर प्रश्न है कि आंख मारना। आंख मारना मतलब बहुत ही आसान है, इशारा करना। सोहन ने मुझे आंख मारकर घर के बाहर बुलाया। तो आपको वहाँ पे यानी कि प्रश्न पूछा जाएगा कि आंख मारना मुहावरे का अर्थ क्या है, तो वहाँ आपको चार ऑप्शन दिया रहेगा, चार ऑप्शन में रहेगा इशारा करना, वही सही होगा। अगला प्रश्न है कि आंख की किरकिरी होना, आंख की किरकिरी होना यानी आंख का कटा होना। इन दिनों में उनकी आंखों की किरकिरी हो रही है, यानी आंख आंख का किरकिरी होना ना कि आंख आंख का काटा होना मुहावरे का अर्थ होगा। अगला प्रश्न है कि आंख फेरना, आंख फेरना मतलब हो जाएगा कि खिलाफ खिलाफ होना, खिलाफ होना। बुरे दिनों में मित्र भी आंख फेर लेते हैं, ये मुहावरे का अर्थ हुआ। तो आंख मारना यानी कि खिलाफ होना, मुंह मोड़ लेना। अगला प्रश्न है कि पूछा जाएगा आंखों में चर्बी छाना, आंखों में चर्बी छाना यानी घमंड में चूर होना, घमंड में चूर होना। थोड़ा धन पाने पर प्रायः नीचे की नीचे की आंखों में चर्बी छा जाती है। अगला प्रश्न है आंख भर आना, आंसू आना, आंख भर आना मतलब आंसू आना। बेटी के विदाई पर माँ की आंखें भर आई। अगला प्रश्न है आपका आंख में आंख में धूल डालना, धोखा देना। मेरी आंखों में धूल डालना आसान नहीं है, यानी कि आंख में धू, धूल ढालना, धूल ढालना तो धोखा देना, आप लोग समझ गए होंगे। अगला प्रश्न है कि आंख खुलना, आंख खुलना का अर्थ हो जाएगा, वहाँ चार ऑप्शन दिया रहेगा, सावधान होना या जाग जाना, इस तरह का रहेगा। तो सावधान होना, धोखा देने पर अब उसकी आंखें खुल गई, ये मुहावरे का अर्थ हुआ। अगला प्रश्न है कि आंखों में बसना, हृदय में समाना, आंखों में बसना, हृदय में समाना। वह इतना सुंदर है कि उसका रूप मेरी आंखों में बस गया।
अगला है कमर टूटना, बेसहारा होना। कमर टूटना यानी बेसहारा होना। जवान बेटे के मर जाने पर बाप की कमर टूट गई। अगला प्रश्न है कान देना। कान देना मतलब ध्यान देना। पिता की बातों पर कान दिया करो। अगला है कान खोलना, सावधान होना। कान खोलकर सुन लो, तुम्हें जुआ नहीं खेलना है। यानी इस प्रश्न को वहाँ रहेगा कि कान खोलना तो सावधान होना, ये मेन है आपका, ये इतना सा ही मेन है, इतना सा ही याद रखिए। अगला प्रश्न है कान पकड़ना, बाज आना। कान पकड़ पकड़ो कि फिर से ऐसा काम ना करोगे। अगला प्रश्न है कलेजा कांपना, डरना। कलेजा कांपना, डरना। बाघ को देखते ही मेरा कलेजा कांप उठता है। तो कलेजा कांपना मतलब क्या होगा? डरना। अगला प्रश्न है काले के काल के गले में जाना। काल के गले में जाना, मृत्यु के मुंह में पड़ना। मृत्यु के मुंह में पड़ना। अंत में सबको काल के गले में जाना पड़ता है। तो दोस्तों आपको सिर्फ ये याद रखना है कि काल के गले में जाना यानी मृत्यु के मुंह में पड़ना। अगला प्रश्न है खून खौलना। खून खौलना मतलब गुस्सा चढ़ना। ये इतना सा ही याद रखना है आपको। अगला है खून का घूट पसीना। खून का घूट पसीना यानी भीतर ही भीतर सहकर रह जाना। अगला प्रश्न है खेत खेत आना यानी युद्ध में शहीद होना। गले का हार होना, मुहावरे का अर्थ क्या है? बहुत प्यारा, बहुत प्यारा। गाल बजाना, मुहावरे का अर्थ है डींग हाँकना। अगला प्रश्न है गर्दन पर सवार होना, पीछे ना पीछा ना छोड़ना। गर्दन पर सवार होना मुहावरे का अर्थ है पीछा ना छोड़ना। चंपात होना यानी कि भाग जाना। चंपात होना मुहावरे का अर्थ है भाग जाना। नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ है बहुत प्यारा होना। नौ दो ग्यारह होना, इस इस मुहावरे का अर्थ हो जाएगा भाग जाना। नौ दो ग्यारह होना यानी भाग जाना।
नाको दम करना, इस नाको दम करना मुहावरे का अर्थ है परेशान करना, परेशान करना। नाक काटना मुहावरे का अर्थ है इज्जत जाना। पेट काटना मुहावरे का अर्थ है अपने भोजन तक तक में बचाव। पाँव बारह यानी लाभ ही लाभ होना। पाँव बा, पाँव बारह का मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? लाभ ही लाभ होना। पानी उतरना मुहावरे का अर्थ है इज्जत लेना। पानी पानी होना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? पानी पानी होना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा लज्जित होना। फूलों ना समाना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा बहुत खुश होना। बीड़ा उठाना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा दायित्व लेना। बीड़ा उठाना मतलब मुहावरे का अर्थ हो गया दायित्व लेना। अगला है मुंह ताकना या जोहना। मुंह ताकना या जोहना का अर्थ हो जाएगा, यानी मुहावरे का अर्थ हो जाएगा किसी का आसरा जोहना। मुंह की खाना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा पहल करके हार जाना। मुंह धो रखना, मुंह धो रखना मुहावरे का अर्थ है आशा न रखना। छत्तीस नंबर मुहावरा है मौत से या आग से खेलना। मौत या आग से खेलना मुहावरे का अर्थ है खतरा मोल लेना। रंग उतारना मुहावरे का अर्थ अर्थ है फीका होना। रंग जमाना मुहावरे का अर्थ है धाक जमाना। लोहा मानना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा श्रेष्ठ समझना, श्रेष्ठ समझना। लोहा मानना यानी श्रेष्ठ समझना। लोहे के चने चबाना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा बहुत कठिन झेलना, बहुत कठिनाई झेलना। लोहे का चना चबाना है ना, बहुत कठिनाई झेलना।
सिर उठाना विरोध में खड़ा होना। सिर उठाना विरोध में खड़ा होना। सिर उठाना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा विरोध में खड़ा होना। सिर पर सवार होना मुहावरे का अर्थ है पीछा पड़ना, पीछे पड़ना। सिर पर सवार होना मुहावरे का अर्थ है पी, पीछे पड़ना। सिर पर आ जाना, सिर पर आ जाना मुहावरे का अर्थ है बहुत नज़दीक होना। सिर खुजलाना मुहावरे का अर्थ है बहाना बनाना। सिर खुजलाना मुहावरे का अर्थ है बहाना बनाना। सिर ना खुजलाओ, देना है तो दे दो, ये अर्थ हो गया। सिर झुकाना मुहावरे का अर्थ है शोक करना। सिर आंखों पर उठाना, सिर आंखों पर उठाना मुहावरे का अर्थ है सहर्ष स्वीकार करना। सिर चढ़ाना मुहावरे का अर्थ है शौक करना। सिर पर, सिर पर जागना, सिर पर जागना, सिर पर जागना मुहावरे का अर्थ है पागल हो जाना। सिर गांजा कर देना मुहावरे का अर्थ है खूब पीटना। हाथ खींचना मुहावरे का अर्थ है अलग होना। हाथ खींचना मुहावरे का अर्थ है अलग होना। हाथ देना या लगाना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा सहायता करना। हाथों हाथ मुहावरे का अर्थ हो जाएगा शीघ्र या जल्दी, शीघ्र या जल्दी। हाथ बटाना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा हाथ बटाना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा सहयोग देना। हवा खाना मुहावरे का अर्थ है शुद्ध हवा का सेवन करना या या व्यर्थ होना। हाथ मारना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा उड़ा लेना। देखते ही देखते रहीम ने उसकी कलम कलम पर हाथ मार लिया। हाथ मलना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा पछताना। समय बीतने पर हाथ मलने से क्या लाभ? तो आपको इस तरह का प्रश्न पूछा जाएगा कि हाथ मलना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, वहाँ तो चार ऑप्शन रहेगा, तो जहाँ आप पछताना रहेगा उस आंसर को टिक कर दीजिएगा। तो ये सभी विभिन्न इंपॉर्टेंट मुहावरे थे।